आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, question में दे रखा है कि minimise z three x plus nine y को अपने को क्या करना है, मिनिमाइज करना है। और सब्जेक्ट टू यानी एक्स प्लस थ्री वाई क्या दे रखा है लेस देन सिक्सटी और एक्स क्या दे रखा है लेस देन वाई और एक्स प्लस वाई क्या है ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो यानी एक्स भी ग्रेटर देन जीरो वाई भी ग्रेटर देन जीरो। तो जेड क्या है अपने पास, जेड की वैल्यू है three x plus nine y, तो यानी इसकी वैल्यू को अपने को मैक्सिमाइज करना है। और एक्स प्लस थ्री वाई इसको क्या ले सकते हैं माइनस का sixty less than equal to zero और एक्स लेस देन वाई को क्या ले सकते हैं x minus y less than equal to zero और एक्स भी क्या है greater than equal to zero y भी क्या है greater than equal to zero. तो सबसे पहले जो अपने को रिलेशन दे रखा वहाँ से इसको लाइन मान सकते हैं। तो एक लाइन है L one, L one equal to x plus three y minus का sixty equal to zero equal to zero. तो ये किस पॉइंट पे यानी एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे उस पॉइंट को ए मान लेते हैं एक्स एक्सिस को, तो यानी y इक्वल टू जीरो पर करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी sixty comma zero. B point यानी वाई एक्सिस को, तो वाई एक्सिस के लिए x equal to zero put करेंगे तो यानी ये जीरो हो गया, तो वाई जीरो हो गया तो ये कितना है three y equal to sixty, तो यानी ट्वेंटी। अब बात करते हैं line x equal to y, तो ये तो वो जीरो कोमा जीरो से पास करेगी और इन दोनों पॉइंट लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट कौन सा हो जाएगा यानी x plus three y minus का सिक्सटी इक्वल टू जीरो। दूसरी एल टू क्या आ जाएगी अपने पास L two equal to x minus का वाई इक्वल टू जीरो यानी एक्स इक्वल टू वाई, तो यानी इसका इंटरसेक्शन पॉइंट कौन सा आ जाएगा यानी एक्स इक्वल टू वाई, तो four y equal to sixty, तो यानी फिफ्टीन कोमा फिफ्टी, ये वो इंटरसेक्शन पॉइंट आ गया। तो सबसे पहले लाइन ड्रॉ करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ से ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया, तो ये लाइन गया x plus three y minus का सिक्सटी, तो x plus three y minus का सिक्सटी हो गई। ये लाइन कौन सी हो गई अपने पास x plus y equal to यानी एक्स माइनस वाई, ये लाइन हो गई अपने पास यानी एक्स माइनस का वाई, एक्स माइनस का वाई इक्वल टू जीरो। और दूसरी लाइन क्या हो गई अपने पास यानी x plus three y minus का सिक्सटी इक्वल टू जीरो। तो यानी अपने को क्या निकालना है x minus y less than equal to zero. तो अगर इस इस लाइन में वन कोमा जीरो पुट करें यानी, और ये क्या बोल रहा है यानी x greater than zero, x greater than zero यानी इस साइड में जाना अपने को वाई एक्सिस के, और वाई ग्रेटर देन जीरो यानी एक्स एक्सिस के ऊपर। और यहाँ से अपने पास पॉइंट क्या दे रखा है यानी x plus three y minus less than sixty है, तो x plus three y minus का सिक्सटी क्या है less than equal to zero. तो zero comma zero, zero comma zero पे वैल्यू क्या दे रहा है जीरो कोमा जीरो पे दे रहा है माइनस का सिक्सटी, तो वो क्या है लेस, तो यानी इस साइड यानी इसके डाउनवर्ड में, यानी इसके इस लाइन के डाउनवर्ड में। और इस लाइन में क्या होगा एक्स माइनस वाई क्या है less than equal to zero, तो फाइव कोमा जीरो यानी एक्स माइनस का वाई Less than equal to zero. तो टू कोमा ज़ीरो पुट करें, टू कोमा ज़ीरो तो, तो हमेशा ये तो ग्रेटर देन होगा, तो यानी इसके ऊपर वाला एरिया, तो ये वाला एरिया, तो यानी यहाँ से कॉमन एरिया क्या आ जाएगा अपने पास, यानी जो कॉमन रीजन बनेगा वो ये रीजन बनेगा, यानी ये रीजन बन गया। तो यहाँ से इसके क्रिटिकल पॉइंट कौन कौन से आ गए, क्रिटिकल पॉइंट जो अपने एक पॉइंट ये कैलकुलेट किया सी, तो सी तो इंटरसेक्शन पॉइंट फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन, और बी पॉइंट अपने पास ये आ जाएगा तो जीरो कोमा ट्वेंटी, और ये क्या आ जाएगा जीरो कोमा जीरो। तो जब भी मैक्सिमाइज मिनिमाइज करना हो तो क्रिटिकल पॉइंट पे वैल्यू निकालते हैं, जिस क्रिटिकल पॉइंट पे वैल्यू मैक्सिमम होगी वो वहाँ पे मैक्सिमम होगी, और जिस क्रिटिकल पॉइंट पे मिनिमम होगी वो मिनिमम वैल्यू होगी। तो यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट कौन कौन से आ गए, यानी क्रिटिकल पॉइंट, तो यहाँ से अपने पास क्या बनेगा, यानी ये तो जेड की वैल्यू हो जाएगी, यानी ये तो क्रिटिकल पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट, और ये जेड, जेड की वैल्यू क्या अपने पास, जेड की वैल्यू है three x plus nine y, three x plus nine y. तो या तो एक फर्स्ट पॉइंट तो अपने पास क्या आ जाए जीरो कोमा ट्वेंटी, तो यानी एक्स की वैल्यू तो जीरो और वाई की ट्वेंटी, तो यहाँ से जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी अपने पास वन एट्टी, वन एट्टी, और यहाँ से अपने पास जीरो कोमा जीरो पे इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो, और फिफ्टीन कोमा फिफ्टीन पे इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी अपने पास, यानी जेड इक्वल टू, तो z equal to forty five plus one thirty five, तो which is equal to one eighty. तो यहाँ से इसकी इसकी वैल्यू क्या पूछे था, मैक्सिमा मिनिमाइज, तो मिनिमाइज मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी मिनिमम वैल्यू तो मिनिमाइज कितनी हो जाएगी जीरो हो जाएगी। Minimum value of z equal to zero, यानी इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगा जीरो आ जाएगी। तो यही अपना आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।